कलस टीवी शो मोलकी में होने वाला है बहुत बड़ा खुलासा जी है आपको बता दे सामने आने वाली है साक्षी की सच्चाई सामने आने वाला है साक्षी का असली चहरा वही साक्षी का परदा फाश होता नजर आने वाला है आपको बता दे बड़ी कबर सामने आ रही है कि स जो मैं वो असली साक्षी संक्षी नहीं है वह निकली संक्षी है जिसको जो जो है शो की विलिन प्रेकाशी ले रही है प्लस्टिक करवा के और क्योंकि काफी मिलेगी ऊनिया जिसी को साक्षी सच्चाई की उसके बाद मुंक्या जी को पता चलेगा साक्षी की सच्चाई तो आगे क्या होगा यह देखना काफी इंट्रस्टिंग होगा क्या मुखिया जी साक्षी को घर से बार कर देंगे जो नकली साक्षी बनके आई है वहीं जब मुखिया जी को प्रकाशी की भी सच्चाई पता चलेगी साथ में अंजिली क भी सच्चा ही पता चलेगी तो विरेंद प्रताप सिंग क्या करेंगे यह देखना काफी जादा इंट्रस्टिंग होगा और फिर से जो है आजकल जो आप पूरवी और जो मुख्या जी अलग नजर आ रहे हैं दूसरे से तोड़ा क्योंकि मुख्या जी को इस बातका तकलीफ होती है कि पूरवी काफी जाधा बुकि यह हैं अगर साख्षी के साथ होते तो मुख्या जी इस बात से काफी परिशान विरेंद प्रताप सिंग भी काफी परिशान है तो आने वाले साक्षी का चेहना तो विरेंद्र पेताब सिंग किया करने वाले यह कि देखना काफी ज़्यादर इंट्रस्टिंग को जब मुखी जी को पता चलेगा कि वो उनकी 5 साल पुरानी वाली साक्षी नहीं है क्योंकि इस ताक्षी की आदते भी चेंज हैं यह जो हरकते जो कर रही है कुछ अलग हरकते कर रही है और किस तरह से कई चीजों में नाटक भी करती है तो इस तरह से जो है विरेंद्र के सामने जब वो औरत जो है अंजान एक लेडी सामने आएंगी जिस तरह से वो सच्चा ही सामने लाएंगी व्या साक्षी की प्रकाशी कि और अंजली की तो विरेंद पिताप सिंग यानि मुखिया जी क्या करेंगे आगे यह देखना काफी जाद इंट्रस्टिंग होगा क्या वो साक्षी को घर से बाहर कर देंगे या वो खुद हवेली से बाहर चले जाएंगे पूरवी और अपने बच्चों को लेकर तो यह द